Hello friends, welcome back to my channel Lata's garden and blog. तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में मैं कुछ ऐसे प्लांट्स के बारे में बताऊंगी जिसे हम पानी से भी ग्रो कर सकते हैं। और दूसरा चीज़, आज मैं अपने गार्डन की साफ़ सफाई की हूँ, मैं उसको भी आप लोग के साथ शेयर करूँगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, सब गमलों को मैं इस साइड रख दी हूँ और शुरू दिन तो मैं क्यारी साफ़ की थी, उसको भी आप लोग को दिखाई हूँ। और ये अंजवाइन का प्लांट है, ये वांडरिंग का प्लांट देख सकते हैं, काफ़ी अच्छे से ग्रो हुए हैं। तो इस साइड मैं पूरा गमले को रख दी हूँ और जो रखी हूँ गमले वो इधर रखा था। तो देखिए बहुत अच्छे से इसको सफाई कर दी हूँ। अब अब मुझे इस साइड गमले को जमाना पड़ेगा और आज मैं दूसरे साइड को भी साफ़ करूँगी। आगे वीडियो में मैं दिखा रही हूँ, आप लोग वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा। और फ्रेंड्स ये देखिए मनी प्लांट की कितनी अच्छी ग्रोथ हुई है हैंगिंग पॉट में। तो आप मनी प्लांट को इस तरह से हैंगिंग पॉट में भी लगा सकते हैं। देख सकते हैं इसकी लंबी लंबी वाइनें हैं, ये देखिए बहुत ज़्यादा लंबी हो गई है इसकी वाइन, काफ़ी अच्छे से ग्रोथ हुई है। इसमें मैं वही डालती हूँ चावल का पानी और दाल जो धोते हैं उसका पानी, चावल धोते हैं उसका पानी, तो वही फर्टिलाइज़र मैं देती हूँ। तो आप लोग भी अपने मनी प्लांट को इस तरह से घना और इसकी लंबी लंबी वाइनें और नई नई पत्तियाँ, नई ब्रांचेस चाहते हो तो आप भी वही फर्टिलाइज़र दीजिए। तो देखिए मैं इसकी लंबी लंबी जो वाइनें हैं उसको मैं ऊपर की ओर इसमें गमले में और लटका रही हूँ, देख सकते हैं, ताकि ये अच्छा घना दिखे। ये देखिए तो और भी खूबसूरत लगेगा क्योंकि ये बहुत ज़्यादा नीचे लटक रही थी। तो देखिए फ्रेंड्स, आज मैं इस साइड के गमलों की साफ़ सफाई करूँगी। ये देखिए ये ऊपर रखा हुआ है थोड़ा सा, तो इस सब गमले को मुझे उतारना पड़ेगा नीचे। और देख सकते हैं कितना मतलब बारिश की वजह से इसमें काई जम गया है दीवार में, तो उसको मुझे साफ़ सफाई करना है। ये देखिए, और गमलों को भी साफ़ सफाई होगी। और इसके नीचे ये देखिए यहाँ पर और थोड़े से गमले रखे हैं, तो जहाँ जहाँ पर गमले रखे हैं फ्रेंड्स वहाँ पर हटा के वहाँ पर को साफ़ करना पड़ेगा मुझे। ये देखिए ड्रेसिना कितना सुंदर लग रहा है, देख सकते हैं इसका कलर। और ये दूसरा वाला है। तो देखिए फ्रेंड्स, फाइनली आज मेरे पूरे आंगन की साफ़ सफाई हो गई, दोनों साइड भी हो गया और क्यारी भी हो गया, दो दिन में हुआ है पूरा। देख सकते हैं ये पूरा गमला मैं बीच में रख दी हूँ, ये देखिए। और अच्छे से पानी से ब्रश से करके घीस के इस गमले जहाँ रखे थे वहाँ पर को धोना पड़ा, घीसना पड़ा, तब जाके इतना साफ़ हुआ है फ्रेंड्स, देख सकते हैं। और इस किनारे में मुझे फिर से गमले रखने हैं, जब आंगन सूख जाएगा तो मुझे अच्छे से जमा के गमलों को रखना है। ये देखिए, और ये ऊपर जहाँ पर गमले रखे थे यहाँ पर भी साफ़ सफाई हो गई है। और ये देखिए यह है टेंगल हार्ट के प्लांट।
अच्छे से साफ़ सफाई हो गई है। और यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, ये है स्नेक प्लांट, छोटे से पॉट में लगा हुआ है। और ये देखिए मनी प्लांट, और मनी प्लांट के इस गमले को मैं थोड़ा सा हटाई तो इसमें जो स्टिक लगाई हूँ सपोर्ट के लिए वो टूट गया है। और देख सकते हैं एक दो इसकी जो बेलें हैं वो भी टूट गई। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए मैं पानी से ग्रो की हूँ वो वाला प्लांट है, ये है एंजॉय पोथोस है और मनी प्लांट है, ये है वांडरिंग जो है, जिसे हम पानी से भी आसानी से ग्रो कर सकते हैं। ये कटिंग से लगाया गया है फ्रेंड्स, इसका देख सकते हैं आप लोग इतना अच्छा से इसमें रूट्स निकले हैं, लेकिन ये स्नेक प्लांट में रूट्स नहीं आए हैं। इसे अभी तक मिट्टी में लगाए रहती तो उसमें रूट्स निकल आते। पानी में बहुत टाइम लगता है फ्रेंड्स, इसलिए ज़्यादातर हो सके तो आप लोग मिट्टी में ही स्नेक प्लांट की कटिंग को लगाइए, क्योंकि पानी में इतना जल्दी ग्रो नहीं हो पाता है। तो देखिए फ्रेंड्स, फाइनली मैं यहाँ पे एक टेबल में जितने भी प्लांट्स की कटिंग लगाई हूँ, पानी से ग्रो की हूँ, उसको यहाँ पे रख दी हूँ। बॉटल में है, ग्लास में है, और ये सभी वेस्ट चीज़ें हैं फ्रेंड्स, कबाड़ से जुगाड़ वाला है, जिसको हम यूज़ करके अपने गार्डन में यूज़ करके अपने घर की कोई भी कॉर्नर को इस तरह से सजा सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए स्नेक प्लांट, और इसे मैं अभी पानी में डुबाई हूँ, इसे मैं मिट्टी में लगाई थी और बहुत अच्छे से ये ग्रो हो गया है, कटिंग से ही लगाई थी। यहाँ पर दूसरा देखिए एंजॉय पोथोस मनी प्लांट, उसमें भी बहुत अच्छे से रूट्स निकल आए हैं। और ये देखिए वांडरिंग जो, ये काफ़ी अच्छे से सर्वाइव कर रहे हैं पानी में भी, देख सकते हैं इसके बहुत अच्छे से रूट्स निकल गए हैं। और यहाँ पर देखिए मनी प्लांट, तो इस सभी प्लांट कटिंग से लगा हुआ है फ्रेंड्स और पानी में ग्रो किए हुए हैं, जिसका हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मैं आप लोग को दिखा रही हूँ, जो बहुत ही आसानी से पानी में आप ग्रो कर सकते हैं। ये देखिए, और एक बॉटल में मनी प्लांट भी, और यहाँ पे स्नेक प्लांट, इसमें मैं एक हफ्ते से पानी नहीं डाली तो देख सकते हैं इसकी पत्तियाँ थोड़े मुरझा सी गई है, लेकिन अभी इसमें पानी डाली हूँ। और देखिए पॉट के ऊपर पॉट रखी हूँ, काफ़ी खूबसूरत लग रहा है फ्रेंड्स। यहाँ पर ये कॉर्नर कैसे लगा आप लोग कमेंट करके कमेंट बॉक्स में बताइएगा। तो फ्रेंड्स आप इन चार पांच जो प्लांट है उसकी कटिंग को पानी में भी आसानी से ग्रो कर सकते हैं। अगर आप मिट्टी में नहीं लगाना चाहोगे और अपने घर के अंदर को डेकोरेट करना चाहोगे इस तरीके से बॉटल में, ग्लास में, तो आप मनी प्लांट है, वांडरिंग जो है, स्नेक प्लांट है, एंजॉय पोथोस प्लांट है, इन सभी प्लांट की कटिंग को बेझिझक आप लगा सकते हैं। बहुत जल्दी इसमें रूट्स निकल आएंगे। हाँ, लेकिन इसका जो पानी है उसको हर हफ्ते चेंज करना पड़ेगा फ्रेंड्स, तभी आपका जो प्लांट है अच्छे से सर्वाइव करेगा।
और एक बात और फ्रेंड्स, जो भी मेरे चैनल पे नए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ एक लाइक तो बनता है और कमेंट करके कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि मेरी आज की वीडियो कैसी लगी। तो फाइनली फ्रेंड्स, आज का जो मेरा साफ़ सफाई का काम है वो पूरा हो चुका है और मैं नेक्स्ट वीडियो में इसको जमाऊंगी तो उसका भी आप लोग के साथ शेयर करूंगी कि मैंने किस तरीके से अपने गार्डन के जो आंगन के गमले हैं उसको जमाए। और ये मनी प्लांट में फ्रेंड्स एक भौरा छुपा है जो बहुत ही ज़्यादा इधर उधर मंडरा रहा था। तो देखिए फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं यही बताना चाह रही थी कि कुछ प्लांट हैं जिसकी कटिंग हम पानी में भी ग्रो कर सकते हैं और बहुत अच्छे से ग्रो हो जाते हैं। और अभी गार्डन की साफ़ सफाई चल रही है फ्रेंड्स, तो फाइनली मेरे आंगन का तो हो गया, लेकिन मेरे घर के बाहर वाले जो गमले रखे हैं उसको मैं कल साफ़ करूँगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।